दिल्ली के इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में संरचना फाउंडेशन की ओर से एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें रचनात्मकता, उद्योग और संस्कृति को लेकर देश भर से आए वक्ताओं ने अपने विचार साझा किए। इस संगोष्ठी में कला को एक इंडस्ट्री के तौर पर स्थापित करने को लेकर भी मंथन किया गया, जिसमें कलाकारों ने भी अपने विचार व्यक्त किए।
दिल्ली के इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में संरचना फाउंडेशन के सहयोग से digital रचनात्मकता, उद्योग और संस्कृति विषय पर एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें देश भर से आए प्रबुद्ध लोगों ने शिरकत की।
India is India because of the uniqueness of Indian enterprise in all these sectors of creative economy. If you take textiles, the variety of textile designs that are available in India and the variety of apparels and fashions that we have in India all through the ages.
कार्यक्रम को अलग अलग चरणों में बांटा गया था। पहले चरण में देश भर से आए वक्ताओं ने अपने विचार प्रकट किए। साथ ही अन्य चरणों के माध्यम से अर्थव्यवस्था में जीआई को एकीकृत करना, कलाकार का कोना, रचनात्मक अर्थव्यवस्था, संस्कृति के माध्यम से जुड़ना जैसे बिंदुओं को प्राथमिकता दी गई। वक्ताओं ने भारत की कला, संस्कृति और उद्योगों के वजूद को बनाए रखते हुए उन्हें आपस में कैसे संबद्ध किया जा सकता है जैसे तमाम विषयों पर विचार साझा किए।
Uh, since we are talking about uh, breaking barriers and also integrating arts, let me take back, uh, take uh, all of you back to about 30 years uh, to a neighborhood uh, where I grew up. It's located very uh, close to one of the citadels of Delhi, Feroz Shah Kotla, and this is a place where I used to go to almost every day during my uh, summer holidays.
ऐतिहासिक रूप से भारत एक सांस्कृतिक और रचनात्मक शक्ति का केंद्र रहा है, लेकिन विडंबना ये रही कि इसकी विविधता और विभिन्न संस्कृतियों, शिल्पों, पारंपरिक प्रथाओं और संबंधित क्षेत्र को लेकर आर्थिक रूप से भी ये मजबूत हो, इसको लेकर कोई खास चर्चा नहीं हो सकी है। वर्ष 2024 के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयासों से इसके धीमे गति से चल रहे विकास को तेजी प्रदान की गई और अब इसके आर्थिक मजबूती और देश विदेश में अपनी एक अलग पहचान देने को लेकर विभिन्न मंचों के जरिए गंभीरता से चर्चाएं हो रही हैं और इसका एक बड़ा उदाहरण शुक्रवार को इस संगोष्ठी में देखने को मिला।
What would be the spontaneous response? And that is how culture is related to our Indian context and philosophy.
दरअसल विचारों से भरी इस गैलेक्सी में कुछ विचारों ने लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया और इन विचारों में रचनात्मक उद्योगों की धारणा के जरिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था को परिभाषित करने का एक सार्थक प्रयास किया गया। कार्यक्रम में एक पैनल डिस्कशन के जरिए इसमें आ रही बाधाओं को दूर करने की बात भी की गई। साथ ही विभिन्न कलाओं को इंडस्ट्री के तौर पर स्थापित करने के लिए भी विचार विमर्श किया गया।
Creativity, culture, डिजिटलाइजेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं आने वाले समय के लिए भी और इस समय में भी। और कल्चर की तो इम्पोर्टेंस हमेशा से रही है और बहुत ज़्यादा रही है, पर किस तरह से इस सब का अमलगमेशन किया जा सकता है, इसे जोड़ा जा सकता है।
कल्चर 2023 हुआ। इसकी तैयारी हम पिछले एक साल से कर रहे थे। इस कार्यक्रम के साथ हम लोग हमारा जो ट्रेडिशनल आर्ट है, क्राफ्ट है, कल्चर है, उसको हम नई दुनिया को, नए लोगों को कैसे समझा पाएँ, इसकी एक कोशिश है।
आपको बता दें कि यूनाइटेड किंगडम में संस्कृति, मीडिया और खेल विभाग यानी डीसीएमएस ने रचनात्मक उद्योगों की पहली औपचारिक परिभाषा दी थी और ये ऑस्ट्रेलियाई सरकार द्वारा क्रिएटिव नेशन रिपोर्ट उन्नीस सौ चौरानवे पर आधारित थी। और अब भारत में भी रचनात्मक उद्योगों को लेकर भारत भी गंभीर नजर आ रहा है। वहीं इस मंच से कलाकारों ने अपने मन की बात भी कही और इसमें आ रही परेशानियों को लोगों से साझा किया। भारत में रचनात्मक अर्थव्यवस्था अपना दायरा लगातार बढ़ा रही है। हालाँकि अभी इस पर चर्चा लगातार जारी है। भारत की रचनात्मक अर्थव्यवस्था बड़ी है, लेकिन इसकी क्षमता इससे कहीं ज्यादा बड़ी है। वर्ष 2020 में भारत में कला और संस्कृति उद्योग पर गहरा प्रभाव पड़ा, क्योंकि वैश्विक महामारी ने कला और शिल्प से जुड़े लोगों के जीवन को काफी प्रभावित किया और उनकी आजीविका में काफी गिरावट ला दी थी। पूरे भारत में कलाकारों और रचनाकारों का करियर रुक सा गया था और उनकी आय घटती चली गई थी। यही वजह है कि पारंपरिक प्रथाओं की निरंतरता और शास्त्रीय कला रूपों के संरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए उनके प्रचार और दीर्घकालिक स्थिरता की ओर गंभीरता से ध्यान दिया जा रहा है, जिसका एक बड़ा उदाहरण शुक्रवार को हुई ये संगोष्ठी रही।